Hello everyone, welcome to my channel. तो I know काफ़ी लेट में ये वीडियो अपलोड हो रहा है, but still if you wish you can at least try और आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो है PhD admission के लिए। एक रिसर्च सेंटर है जो कि कहाँ पे है या किस लिए है, so it is basically Rajiv Gandhi centre for biotechnology. तो ये वो पेज है जिसमें आपको इनके PhD admission के जो नोटिफिकेशन है वो मिलेगा, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं PhD प्रोग्राम के लिए इनवाइट किए गए हैं कुछ डोमेन्स के लिए जो कि डिसीज़ बायोलॉजी और प्लांट साइंस से रिलेटेड हैं। एलिजिबिलिटी क्या है? सो अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है लाइफ साइंस में, सॉरी लाइफ एग्रीकल्चर, हाँ सेम चीज़ है कि लाइफ साइंसेज में हो, एग्रीकल्चरल में हो, इन्वायरमेंटल में हो, वेटरनरी में हो, उससे फार्मास्यूटिकल, मेडिकल साइंसेज या किसी भी एलाइड सब्जेक्ट्स में हो, अलाइड सब्जेक्ट्स में जैसे बायोकेम है, बायोटेक है, bioinformatics, biophysics, chemistry, microbiology etcetera, जिसमें कि आपके 55% मिनिमम मार्क्स हो या इक्विवेलेंट ग्रेड पॉइंट हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फाइनल ईयर के जो कैंडिडेट्स हैं, फाइनल सेमेस्टर के हैं या रिजल्ट अवेटेड है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। 5% रिलैक्सेशन है मार्क्स में एस सी, एस टी और डिफरेंटली एबल्ड का। ऑल्सो आपको जे आर एफ होना ज़रूरी है। Applicants must have a valid J R F fellowship, जो कि इनमें से किसी के भी हो सकती है। एंड मतलब फेलोशिप बेसिकली होनी चाहिए जो कि आपको प्रोवाइड हो, ठीक है, 5 इयर्स तक के लिए। Age limit is 28 years, first March 2021 तक आपकी 28 इयर्स ही होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं, कम उससे हो सकती है। और उसके अलावा ये किससे एफिलिएटेड है? सो ये यूनिवर्सिटी ऑफ केरला से, then Manipur academy of higher education से, regional centre for biotech and Kerala university of health sciences से, इन सभी से एफिलिएटेड है। और गाइडलाइंस जो है यूनिवर्सिटीज़ के लिए उसी के अकॉर्डिंग आपका रजिस्ट्रेशन होगा। सिलेक्शन प्रोसेस कैसा है? सो एकेडमिक परफॉर्मेंस और जो नेशनल लेवल के टेस्ट हैं उसके बेसिस पे कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा एंड then आपका होगा इंटरव्यू जो कि होगा ऑनलाइन, ठीक है। और उसके अलावा गाइडलाइंस आपको बाद में प्रोवाइड की जाएंगी जो सेलेक्ट होंगे उन्हें, ठीक है। लिस्ट जो है आपको इनकी वेबसाइट पे मिल जाएगी। अप्लाई आपको करना है तो ऑनलाइन अप्लाई करना है। 500 रुपीज़ जो है वो एप्लीकेशन फ़ी है जो कि आप एस बी कलेक्ट से, एस बी आई कलेक्ट से आप पे कर सकते हैं, ठीक है। Then S C, S T और ई डब्ल्यू एस को कोई भी फीस नहीं लग रही है। तो if you are S C, S T और E W S, you are exempted from paying the fee, okay, from paying the processing fee. तो आप एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, इस पे करेंगे तब। Then last date is tenth of March 2021, 10 मार्च आखिरी डेट है। इससे पहले पहले प्लीज़ आप अप्लाई कर लीजिए। और I know थोड़ा सा लेट है, थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा लेट है। I am quite busy कुछ अपने कामों में, you know I am, मतलब मैं भी रिसर्च स्कॉलर हूँ, सो I think you can understand. So fee कितनी होगी आपकी लगेगी एडमिशन के बाद। सो यहाँ पे लैब फ़ी है five thousand per sem, eight semesters overall होंगे और हर सेमेस्टर उसके बाद आपकी ten thousand, overall fifteen thousand approx अभी लिखी है। Tuition fee S C S T W S candidates को नहीं देनी होगी एंड बाकी नोट में भी कुछ चीज़ें हैं। सो इन केस आप इंटरेस्टेड हैं आप अप्लाई कीजिए, कोई इशू है तो आप इस मेल पे आप बता सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर कुछ ओवरव्यू है जो कि आप देख सकते हैं। सो अगर आपका मन है लिटरली इस फील्ड में रिसर्च करने का और आप जे आर एफ हैं तब आप अप्लाई कीजिए, एल्स आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। लास्ट डेट क्या होगी? So it is tenth of March twenty twenty one. Seventeenth को शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी, ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी थर्ड मार्च को आपका इंटरव्यू है और रेस्ट आप देख सकते हैं। रजिस्टर करना होगा तो रजिस्टर here पे यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद ऐसे आप अपनी डिटेल्स को फिल करके रजिस्टर कर सकते हैं। लिंक्स इस पेज की भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, इन केस आप चाहते हैं तो आप विज़िट कर सकते हैं। सो येस, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है अगेन और दैट इज़ इट, यही था video. Thank you so much for watching.